जिस जैसा कि हम जानते हैं कि जो पौधे की धान की फसल है वो सौ सौ से एक सौ बीस कम से कम दिन की होती है, तो उस पूरे अवधि में धान एक ऐसी फसल है जिसमें बहुत सारे कीट और बीमारी की समस्या का सामना पौधे को करना पड़ता है। तो जब जब हम पौधे का रोपाई करते हैं तो उस समय हमको ध्यान रखना चाहिए कि हम कम से कम पंद्रह फीट पौधे की रोपाई करने के बाद हर पंद्रह फीट के बाद आधा फीट का गैप हम दे देंगे एक मॉनिटरिंग निरीक्षण पथ के रूप में, ता, ताकि जब उस खेत में हर पंद्रह फीट के गैप में आधा फीट का गैप रहे तो उस आधे फीट के गैप से हम खेत के अंदर जाके हमारे फसलों में जो परेशानी आ रही है कीट, बीमारी या वीड की और वीड की, उसको हम वहाँ अंदर जाके पहचान सकें। उसके बाद जब उस उस कीट कीट और बीमारी की पहचान हो जाएगी, उसके बाद हम निरीक्षण पथ के माध्यम से हम जो भी हमको इंसेक्टिसाइड, पेस्टिसाइड या जैविक कीटनाशक हमको स्प्रे करना है उसमें उसके माध्य उस उस निरीक्षण पथ में जाके हम स्प्रे कर सकते हैं, ताकि हमारा जो मुख्य पौधा है उसके जब हम स्प्रे करेंगे या मॉनिटरिंग के निरीक्षण के रूप में जाएंगे तो वो हमारे जो मुख्य पौधे जो पंद्रह फीट के अंदर हैं उसको डिस्टर्बेंस ना हो या उसको किसी प्रकार की हानि ना हो, क्योंकि अगर पौधा के जड़ एक बार टूट जाएगी या टिलर उस समय टूट जाएंगे तो हमारे उत्पादन में कमी आएगी। धन्यवाद।